नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं आपको बताऊंगी मलाई से makkan kaise बनाते हैं। तो आइए रेसिपी को शुरू करते हैं और बनाते हैं घर का makkan. मैंने यहाँ पर makkan को निकालने के लिए नॉर्मल जार लिया है, जिसमें मसाले वगैरह हमेशा पीसते रहती हूँ। और यहाँ पर मैंने जो मलाई लिया है वो एक हफ्ते से मैं इकट्ठा कर रही थी और फ्रिज से निकाल के इसको नॉर्मल करके और इसको हल्का गुनगुना में जामन डाल के दही बना लिया है। अब सारे मलाई को मैं मिक्सिंग जार में डाल दूंगी। मलाई का दही बनाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो इसका निकला हुआ दूध बेकार हो जाएगा। और यदि दही डाल के makkan निकालते हैं तो आपका छाछ बेकार नहीं जाएगा, आप इस छाछ से कढ़ी भी बना सकते हैं। इसको पीसने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, एक से डेढ़ मिनट लगता है और makkan हमारा बन के तैयार हो जाता है। ये देखिए, मैंने मिक्सी को चला दिया है और एक मिनट तक इसको घुमाती रहूँगी। मिक्सी को चलाते हुए हमको एक मिनट हो गया है। अब इसको निकाल के एक बार देख लेती हूँ कि makkan हमारा बना है कि नहीं बना है। और ये देखिए, makkan हमारा एकदम से अलग हो गया है। इसको सिर्फ एक मिनट लगा और makkan एकदम से अलग होके निकल गया। अब मैं इसको एक बाउल में शिफ्ट कर लेती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया makkan निकल के तैयार हुआ है। अब मैं इसको बाउल में शिफ्ट कर लेती हूँ। Makkan को आप चम्मच से नहीं निकाल पाएंगे, makkan में हाथ लगाना बहुत ज़रूरी है। तो हाथ को अच्छी तरह से साफ करके और हाथ से makkan निकाल लीजिए। इसको एक साथ करके ये देखिए कितना बढ़िया makkan निकल के तैयार हुआ है। बहुत आसान है इसको निकालना। आप चाहे तो इसका घी भी बना सकते हैं। घी बनाने के लिए इसको गरम कर लीजिए और इसका जो घी है वो चार पाँच मिनट में ही अलग हो जाएगा। तो ये देखिए कितना बढ़िया makkan निकाल के मैंने रख लिया है और इसको निकालने में हमको कोई परेशानी नहीं हुई। मेरा ये makkan nikalne ka tarika आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं एक बार फिर से अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।